Brought to you by Coldarin All in One, जो मिटाए सर्दी, सर दर्द, बदन दर्द, खांसी जैसे दस लक्षण।
Amethi के Tiloi विधानसभा सीट पर बीजेपी के मौजूदा विधायक Mayankeshwar Sharan Singh जीत गए हैं। उन्होंने समाजवादी पार्टी के प्रत्याशी मोहम्मद नईम को सत्ताईस हजार आठ सौ उनतीस वोट्स के अंतर से हराया है। Mayankeshwar Sharan Singh को निन्यानवे हजार चार सौ बहत्तर वोट्स मिले, जबकि मोहम्मद नईम को इकहत्तर हजार छह सौ चवालीस वोट्स। तीसरे नंबर पर रहे कांग्रेस प्रत्याशी प्रदीप सिंघल और उन्हें मिले इक्कीस हजार नौ सौ अठहत्तर वोट्स। यूपी चुनाव में प्रचार के दौरान बीजेपी प्रत्याशी Mayankeshwar Sharan Singh का एक वीडियो वायरल हुआ था, जिसमें वे सांप्रदायिक भाषा का इस्तेमाल करते हुए भड़काऊ भाषण देते नजर आए थे। इसमें उन्होंने मुस्लिम समुदाय पर हिंसा करने का आरोप लगाते हुए उन्हें सबक सिखाने की बात कही थी। इसके बाद Mayankeshwar Sharan Singh के प्रचार पर चुनाव आयोग ने एक दिन के लिए रोक भी लगाई थी। वहीं मोहम्मद नईम कांग्रेस छोड़ सपा में शामिल हुए थे, जिसके बाद सपा ने उन्हें टिकट दिया था। Tiloi रियासत के राजा और बीजेपी प्रत्याशी Mayankeshwar Sharan Singh का इस सीट पर इतिहास काफी पुराना है। वे एक बार सपा के टिकट पर भी विधायक रह चुके हैं। उन्नीस सौ तिरानवे में भाजपा के टिकट पर Mayankeshwar ने इस सीट पर जीत दर्ज की थी और कांग्रेस के विजय रथ को रोका था, क्योंकि इससे पहले साल उन्नीस सौ चौरासी से लेकर उन्नीस सौ इक्यानवे तक कांग्रेस का इस सीट पर कब्जा रहा था। वहीं उन्नीस सौ छियानवे के चुनाव में सपा के मोहम्मद मुस्लिम यहां से विधायक रहे। साल दो हज़ार दो में एक बार फिर मयंकेश्वर शरण ने इस सीट पर जीत दर्ज की, जिसके बाद उन्होंने पाला बदला और दो हज़ार सात के विधानसभा चुनाव में सपा के टिकट पर जीते। फिर साल दो हज़ार बारह में सपा के टिकट पर उन्हें हार मिली तो दो हज़ार सत्रह में उन्होंने वापस बीजेपी का दामन थाम लिया। Tiloi गांधी परिवार का गढ़ माने जाने वाले Amethi जिले की चार विधानसभाओं में से एक है। दरअसल Tiloi विधानसभा सीट पहले रायबरेली जिले में आती थी, बाद में Amethi का गठन होने पर इसे इसमें शामिल कर दिया गया। पिछले चुनाव में यहां बीजेपी के Mayankeshwar Sharan Singh ने उनचास दशमलव एक प्रतिशत वोट शेयर के साथ बसपा के मोहम्मद सऊद को चवालीस हजार सैंतालीस वोट से हरा दिया था। इस चुनाव में कांग्रेस के विनोद मिश्रा तीसरे स्थान पर रहे थे। इससे पहले साल दो हज़ार बारह में कांग्रेस के डॉक्टर मोहम्मद मुस्लिम ने तैंतीस दशमलव एक दो प्रतिशत वोट्स वोट शेयर लेकर सपा के Mayankeshwar Sharan Singh को दो हज़ार सात सौ दस वोट से हराया था। गांधी नेहरू परिवार का गढ़ होने के चलते Amethi जिला हमेशा से ही राजनीति का केंद्र बिंदु रहा है। Amethi की Tiloi सीट पर जातीय समीकरण देखे जाएं तो यहाँ ओबीसी और मुस्लिम मतदाताओं की काफी संख्या है। दोनों को मिलाकर करीब चालीस प्रतिशत वोट्स हैं। यहाँ अनुसूचित जाति के लगभग पंद्रह प्रतिशत वोट्स हैं। वहीं ब्राह्मण और क्षत्रिय समाज के भी करीब बीस प्रतिशत वोट्स हैं। इसके अलावा राजा यहाँ जीत की गारंटी माने जाते रहे हैं, लेकिन इस बार Tiloi से सपा ने मुस्लिम प्रत्याशी नईम गुर्जर को टिकट दिया है जो कांग्रेस छोड़कर सपा में शामिल हुए हैं। इसी Tiloi सीट पर पूर्व विधायक डॉक्टर मुस्लिम के बेटे मोहम्मद सऊद ने भी टिकट की दावेदारी कर रखी थी, जो बसपा छोड़कर सपा में आए हैं। इस बार चुनाव में Tiloi की जनता के कई मुद्दे रहे। रोजगार के लिए बढ़ता पलायन, सिंचाई और पेयजल की यहाँ बड़ी समस्या है। गंदगी, सीवर जाम होना, जर्जर सड़कों को लेकर भी लोग यहाँ काफी परेशान हैं। जनता के मुद्दों के बीच इस चुनाव में Tiloi में ध्रुवीकरण की कोशिश भी हुई थी। यह खबर आपके लिए लिखी थी उदय ने। मेरा नाम है आस्था, देखते रहिए The Lallantop. शुक्रिया।